आज बारत पुरानी सोच पुराने धरे को छोड़ करके लक्षों को तय करके लक्षों को प्राप्त करने के प्रिजा से चल रहा है और ज़म्य कहता हूं ना कि जिसका सिलान्याथ हमारी सरकार करती है उसका उद्धार्ण भी हमारे कालखनमे करते हैं इन दिनों जो में चिलान्यास कर रहा हूं ना आप लिखके रखिए उसके उद्धातन भी आप सबने मेरे नसिब में छोड़े हुए है हमारी कारशंस्क्री के बढक सोषना दूर का सोषना सर्वजन हिताए स्वजन सुखाए सोषना यह हमारी कारशेली रही है और सोच से भी ज्यादा संकल्प से भी ज्यादा हांचिल कैसे करना इस उर्जा के साथ हम काम करते हैं हमने आजहादी के काल अमरिज सरोवर बनाने का संकल्प किया था उस समय हमने हर जिले में 75 अमरिज सरोवर बनाना संकल्प किया था करीब 55 अमरिज सरोवर की कल्पना की थी लेकिन आज करीब करीब 75 अमरिज सरोवर का काम मिर्मान हो रहा है यह अपने आप में बहुत बिड़ा काम हो रहा है, जन्रशक्ति और जल्रशक्ति की ताकत हारत के परियावरन के रक्षा में भी काम आने वादी हैं, 18,000 गाउं तक बिजली पहुँचाना, जन्तंक बेन खाते खोलना, बेट्कियों के लिए साउचाले बनाना, सारे टार्गे समय के पहले पूरी शक्ति से पूरे कड़गा, और जब बारत ठान लेता है, तो उसे पूरा करके जाता है, यह हमारा ट्रेक रकॉर्ड कहता है 200 करोर वैक्सिनेशन का काम, दुनियां हमें जब पुझते हैं, 200 करोर सुनती है, उनकी आँखे फड़ जाती है, इतना बड़ा काम, यह मेरे देश के अंगेनवाडी वरकर, हमारी आसा वरकर, हमारी हिल्थ वरकर, उन्होंने करके दिखा, यह मेरे देश का सामर्त है, फाउजी को रोलाउट किया, दुनिया में सबसे तेज गती से फाउजी रोलाउट करने वाला मेरा देश है, 700 जदिक जिलों तक हम पहुंच चुके हैं, और अब 6G की भी तैयरी कर रहे हैं, हमने टास्पोर्ट बना दिया है, रिन्योबल एनर्जी, हम टार्गेट से पहले चले हैं, हमने रिन्योबल एनर्जी 2030 का जो टार्गेट तैय किया था, 21-22 में इसको पुरा कर दिया, हमने इखेलों में 20% ब्लेंडिंग की बात कही थी, वो भी हमने समय से 5 साल पहले पुरा कर दिया, हमने 500 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट की बात की थी, वो भी समय के पह नई सौंसत बने, पारणा में का कोई सत्र ऐसा नहीं था, नई सौंसत ये, ये मोदी है, समय के पहले नई सौंसत बना करके रख दिया, मेरे पहले पहले प्राइव के न, ये ताकाम करने वाली सरकार है, निर्धारिक लच्छों को पार करने वाली सरकार है, ये नया भारत ह यह आत्ममिश्वास से भरा हुआ भारत है यह संकल्पों को चरितार करने के लिए जी जान से जुटा हुआ भारत है अर इसलिए यह भारत नरुकता है यह भारत नहांबता है और नहीं यह भारत हारता है